नमस्कार साथिंदी.com में आपका स्वागत है एक नजर अब तक की सुर्ख्यों पर कॉंग्रेज के पूर्व अध्यक्ष राहूल गांधी ने आशा कर्मियों की हर्टाल को ले कर एक ट्वीट किया है उन्होंने कहा कि आशा कारिकरता देश भर में घर घर तक स्वास्ते सुरक्षा पहुचाती हैं वो सही मायने में स्वास्ते वारियर्स हैं लेकिन आज खुद अपने हक के लिए हर्टाल करने पर मजबूर हैं सरकार गुंगई तो थी ही अब शायद अंधी बहरी भी है पता दे आशा वरकर्स नियुन्तम वेतन की मांगों को लेकर हर्टाल पर हैं प्रधार मंत्री मोदी ने कहा कि क्या होता अगर करोना वाइरस जैसी महमारी 2014 से पहले आयू होती उन्हें कहा क्या तब हम लॉकडाउन लगा पाते जब 60 फीसदी से अधिक जनता को खोले में शौच करने जाना पड़ता था प्यमोदी ने कहा स्वच ग्रही ने करोना से लड़ाई में शक्ति प्रदान की है अभिनिता अभिशेक बच्चन की करोना रिपोर्ट आखिरकार निगेटिव आ गई है हाना कि अब सभी ठीक हो चुके है भारत में पिछले एक दिन में 61,000 से अधिक नए मामले आये हैं और 933 लोगों की जान गई है इसके साथ ही देश में कुल संक्रमित्व कांकडा 20,88,000 से अधिक हो गया है और मरने वालों की संख्या भी 42,000 से अधिक हो चुकी है इस दिन में 5,883 नए मामले आये हैं और 118 लोगों की मौत हुई है जिससे राज में कुल संक्रमित्व कांकडा 2,90,000 से अधिक हो गया है और मरने वालों की संख्या 4,808 हो गई है फिलहाल एक्टिव केस 53,000 से जादा है आंदर पदेश में एक दिन में 10,000 से अधिक नए मामले आये हैं और 97 लोगों की मौत भी हुई है जिसके साथ ही राज में कुल संक्रमित्व कांकडा 2,70,000 से अधिक पहुँच गया है और मिर्थकों की संख्या 1,949 हो चुकी है फिलहाल एक्टिव केस 85,000 से अधिक हो गया है दिल्ली में एक दिन में 1,404 नए मामले आये हैं और 16 लोगों की मौत हुई है इसके लावा 24 घंटों में 1,130 लोग ठीक भी हुए है जिसके बाद राजधानी में कुल संक्रमितों कांकडा 1,44,000 के पार हो गया है और कुल मृत्कों की संक्रमितों की संक्रमितों के चार हजार 98 हो गई है फिलहाल एक्टिव केस 10,666 है अमेरिका के वरिष्ट करोना विशेशग्य डॉक्टर एंथनी फाउची ने कहा है कि करोना वैक्सीन संक्रमित होने के खत्रे को सिर्फ 50 या 60 फीसद तक ही रोक सकती है जिसका मतलब यह हुआ कि सारजनिक स्वास्ते के उपायों की जरुवत तब भी बनी रहेगी अगर महामारी को नियंतरित करना है जॉन्स आपकेंस उनिवस्टी के मताबिक दुनिया में संक्रमितो काकला एक करोड 94 लाग के पार पहुँच गया है और मृतकों की संख्या भी 7,21,000 स्यादिक हो चुकी है फिलहाल एक करोड 25 लाग स्यादिक लोग ठीक भी हो चुके है जॉन्स आपकेंस उनिवस्टी के मताबिक अमेरिका में संक्रमितो की कुल संख्या 49,41,000 स्यादिक हो गई है और करोणा के कारण अभी तक 1,61,000 स्यादिक लोगों की मौत हो चुकी है वही ब्राजील में भी संक्रमितो काकला 29,62,000 स्यादिक हो चुका है और 99,000 स्यादिक लोगों की जान भी जा चुकी है अब तक के खबरों में बस इतना ही बागी खबरों के लिए बने रही है सत्तिंदी.com के साथ